हेलो नमस्ते वरुण गाइस, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ salary of clerk in court of Haryana. Haryana की जो कल वैकेंसी अनाउंस हुई है तीन सौ नब्बे, उसमें जो सैलरी मिलेगी आप लोगों की क्लर्क, देखिए अगर आप दिल्ली high court की बात करें तो वहां पर बोला जाता है jja, अगर आप बात करें दिल्ली district court की वहां पर भी jja बोला जाता है, लेकिन अगर आप बात करें Supreme court की तो वहां बोला जाता है jca. लेकिन अगर आप बात करें पंजाब and haryana court के अंदर, चाहे आप चंडीगढ़ में लग रहे हो, चाहे पंजाब वाले रीजन में लग रहे हो, चाहे हरियाणा वाले रीजन में, तीनों के अंदर जो नाम रखा गया वो है आपका क्लर्क। यहाँ बोलते हैं क्लर्क, लेकिन आपका बाकी जगह दिल्ली में jja jja चलता है और Supreme court में जेसी चलता है, और जो अदर स्टेट है वहां पर भी आपको क्लर्क ही देखने को मिलेगा। देखिए इस नाम ये है, बाकी पर्क्स और वर्कलोड और काम सारे सबके सबके वेरी करते हैं पोस्ट टू पोस्ट और department to department, but salary एक चीज कंफर्म है, आप सेंट्रली, चाहे आप सेंट्रली कोई वर्कर हो या सेंट्रली किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें, चाहे आप स्टेट वाइज करें, सैलरी जो होती है ना किसी भी क्लर्क की कोर्ट में हमेशा ज्यादा होती है स्टेट के क्लर्क से भी और हर क्लर्क से। तो जो सैलरी होती है ना क्लर्क की वो हमेशा ज्यादा होती है, ये चीज याद रखना। क्लर्क की कोई भी सैलरी जो होगी वो नॉर्मल उस रैंक के किसी भी डिपार्टमेंट में आप चले जाओ उनसे सबसे ज्यादा होगी। सेंट्रली भी आप किसी भी पोस्ट में लगेंगे ना क्लर्क, अगर उसका नाम क्लर्क है, वहां पर आपकी सैलरी बहुत कम होगी as compare to Delhi high court, Delhi district court, Supreme court of India and Punjab and Haryana court. बहुत ज्यादा सैलरी होती है इसकी, ठीक है। उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन मैं यही मानता हूँ, देखो सैलरी ज्यादा इसलिए होती है because of workload, workload ज्यादा है सैलरी ज्यादा है, ठीक है। एक्सप्लेन कर देता हूँ पूरी पूरी सैलरी। देखो salary of clerk in the court of Haryana. देखो सबसे पहली चीज, ये वीडियो मैं क्यों लेके आ रहा हूं, देखो हमेशा एक चीज ध्यान रखो आप लोग, आपको डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए किसी भी चीज के ऊपर। जैसे अभी अगर आपको सैलरी पता करनी है तो सैलरी के लिए भी आप वेट करो कि सर आएंगे सर बताएंगे। देखो मैं आपको बताता हूं, सिंपल सा लॉजिक होता है, मैं भी आपको एक्सप्लेन कर दूं, खुद भी आप निकाल सकते हो किसी की भी सैलरी। अप्रोक्सीमेटली निन्यानवे परसेंट आपको सैलरी यही मिलने वाली है जो मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। मेरे पास एक्चुअल स्लिप्स भी है बच्चों की, जो सैलरी स्लिप आई है बच्चों की, मैं फिर वो मेंशन नहीं करी ना शेयर करी, बट मैं चाहता हूं कि आप लोग सीखें, मेरा मेन ऑब्जेक्टिव है ताकि आप लोगों को सिखा पाएं। एक और चीज ध्यान रखना, देखो सैलरी आप किसी की भी निकाल सकते हैं, डिपेंड करता है एक्स वाई जेड सिटी के अकॉर्डिंग। देखो अगर बात की जाए basic salary twenty four hundred grade pay, सबसे पहली चीज देखो एडवर्टाइजमेंट में कहीं भी मेंशन नहीं किया गया कि चौबीस सौ ग्रेड पे है, तो चौबीस सौ ग्रेड पे होता है कोर्ट का हरियाणा के क्लर्क का, ठीक है। अगर बात की जाए क्लर्क, अगर jja का जो होता है वो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे अभी jja का दिल्ली district court में, दिल्ली district court में अट्ठाईस सौ का है, और अगर आप जेसी लगने वाले हैं तो उसमें आपका होगा बयालीस सौ ग्रेड पे। लेकिन हरियाणा के अंदर ये भी चौबीस सौ है, ठीक है। अगर आप चंडीगढ़ में जाएंगे तो चंडीगढ़ में आपको ग्रेड पे मिलेगा बत्तीस सौ, पंजाब एंड हरियाणा ग्रेड में भी इतना ही। लेकिन यहाँ पे जो है हरियाणा की बात करें, यहाँ पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड ग्रेड पे आपका। देखो सबसे पहले जो बेसिक सैलरी है ना वो आपकी है पच्चीस हजार पांच सौ, twenty five thousand five hundred basic pay है, ये आपकी बेसिक सैलरी है। अब क्या होता है, जो डीए है हमारा, डीएनएस अलाउंस जो है वो थर्टी एट परसेंट है। तो कोई भी कोई भी आपको सैलरी कैलकुलेट करनी हो ग्रेड पे देखो और ग्रेड पे का बेसिक देखो। अब आपने बेसिक देख लिया पच्चीस हजार पांच सौ है, जो डीए है आपका वो थर्टी एट परसेंट है और डी ए इसका ही निकलता है जो आपकी बेसिक होती है। बेसिक का जब मैंने थर्टी एट परसेंट निकाला तो वो बन रहा है nine thousand six hundred ninety rupees, ठीक है। एच आर ए मिलेगा नाइन परसेंट, ये वेरी करता है, अगर आप चंडीगढ़ और किसी उस सिटी में तो ज़्यादा हो जाता है अठारह, और अगर आप सेंट्रल है तो सत्ताईस हो जाता है, ऐसे मुंबई और दिल्ली वगैरह इसमें तो बदल बदल जाता है। इसीलिए जो सैलरी होती है ना आपकी उसकी दिल्ली district court में और delhi high court, क्योंकि दिल्ली वाला आपको एच आर ए ज़्यादा मिलता है, इस हिसाब से सैलरी बढ़ जाती है। डी ए सबका सेम रहता है। तो नाइन सिक्स नाइन जीरो आपका डी ए हो गया, H R A nine percent के according twenty four hundred grade pay पे पच्चीस पाँच सौ के बेसिक पर two thousand two hundred ninety five हो गया। मेडिकल क्लेम आपको मेडिकल जो मिलेगा हर महीने दस परसेंट मिलता है वो मिलेगा, मतलब दस परसेंट नहीं, मेडिकल जो है वो आपको हज़ार रुपये मिलेगा, इसको हटा देते हैं, ये नहीं होता। मेडिकल आपको थाउजेंड रुपीज़ मिलेगा पर मंथ, ठीक है। अगर आप इनको कैलकुलेट करेंगे तो आपकी जो ग्रॉस सैलरी बनेगी वो भी बनेगी thirty eight thousand four hundred eighty five, अड़तीस हज़ार चार सौ पचासी रुपये आपको पहले मंथ से ही मिलने वाले हैं ग्रॉस में। लेकिन इसका क्या होता है, जो बेसिक जो होता है ना, बेसिक और बेसिक और डी ए का जो दस परसेंट होता है जो कि है three thousand five hundred nineteen, ये माइनस हो जाएगा because ये आपका आपकी पेंशन स्कीम में एन पी एस में जाएगा, जो आपकी पेंशन में जाना है आपका, तो वो जो सेविंग हर महीने वहां से सेव हो जाएंगे। तो आपको जो कैश इन हैंड आएगा वो आएगा चौंतीस हज़ार नौ सौ छियासठ। आप ये मान के चलो आपकी जो सैलरी होगी from the first month will be thirty five thousand in Haryana, अगर आपकी ज्वाइनिंग आती है इस पोस्ट के बाद, जो इस ज्वाइनिंग में, तो टोटल सैलरी आप ये मान के चलो थर्टी फाइव थाउजेंड आपको मिलने वाली है फर्स्ट मंथ में ही, स्टार्टिंग में ही। अगर पिछले बार की बात करें तो उस टाइम ये थर्टी एट से कम था, ये भी कम था, तो उन स्टार्टिंग जो हुई थी देखो जो जो दो तीन साल पहले, लेकिन उन बच्चों की सैलरी आज की ना फोर्टी प्लस हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि सैलरी बढ़ती है टेन परसेंट और फिर वो दो इंक्रीमेंट लगते हैं, वो अलग अलग वो प्रोसीजर हम बाद में करेंगे। लेकिन अभी जो कि आप पूछना चाहते हैं कि सर नेट सैलरी क्या होगी, तो नेट सैलरी होगी thirty four thousand nine hundred sixty six, लगभग आपको पैंतीस हज़ार रुपये मिलने ही मिलने हैं आपको फ्रॉम the first month. तो salary is very very good. अगर आप वैसे बात करो ना क्लर्क की, जैसे अगर आप हरियाणा में वैसे क्लर्क लगते हैं आप, तो उसमें उन्नीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से वो आपकी चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये पड़ती है, लेकिन यहाँ पे आपको थर्टी फाइव, मतलब ऑब्वियसली ज़्यादा मिल रहा है because of workload कह सकते हो, और court का जो आ, सारा का सारा सैलरी का स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है अदर डिपार्टमेंट जितने भी होते हैं आपके, ठीक है। तो सैलरी आपकी चौदह हज़ार नौ सौ छियासठ पड़ेगा गाइस। इसके अलावा देखो learnsure के जो प्लेटफॉर्म पे आया guys, thank you first of all आप यहाँ पे आए। दूसरी चीज़, अगर आपको जेन्युइन authentic information लेनी है रिगार्डिंग court के किसी भी एग्जाम की, चाहे आप delhi high court की तैयारी करते हो, चाहे दिल्ली district court की, चाहे Supreme court की, चाहे Punjab and Haryana high court, आपको क्या करना है, telegram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। telegram पे पेज है मेरा learn sure Delhi high court, Delhi district court, supreme court, P N H C के नाम से, यही मेरे चैनल का नाम है। आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। लगभग फोर्टी हंड्रेड बच्चे हैं, बिल्कुल आपको बेनिफिट मिलना ही मिलना है। सबसे पहला अपडेट, सबसे ऑथेंटिक अपडेट और सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलेंगे इसी चैनल के ऊपर गाइस, ठीक है। सब इसको करिए बिल्कुल, और अगर आपको अच्छा लगा कंटेंट आपके काम का रहा है तो गाइस बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.